हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं मधु सिंह राजस्थान से और मेरी छोटी सी हरी भरी छत पर आप सभी लोगों का स्वागत है। और साथ में ही आज 26 जनवरी है तो आप सभी लोगों को भी ढेरों शुभकामनाएँ। तो सुबह सुबह चली आई छत के ऊपर और यही सोच करके मैंने कहा कि झंडा भी लगाना है तो नया झंडा मंगा लिया था, वो भी लगाया जाता है। तो मैंने भी अपनी छत के लिए मंगा लिया था, जो पुराना झंडा था वो हटा दिया गया है और आज नया फ्लैग लगाएँगे। और यही सोचते हुए मैंने कहा कि चलो वीडियो भी बना लिया जाए कि टेरेस गार्डन में क्या अपडेट है। और आज को टॉपिक देख करके तो पता चल ही गया होगा कि जिनसे मैंने टेरेस गार्डनिंग सीखी है या मैं इतनी अच्छी तरीके से कर लेती हूँ तो मैं आज अपने गुरु से भी आपको मिलवाऊँगी। तो सबसे पहले तो देखिए गार्डन का अपडेट, तो जो टमाटर के पौधे लगाए थे उनकी प्रूनिंग कर दी थी। तो उनकी प्रूनिंग कर देने के बाद देखिए अभी तक टमाटर बिल्कुल सही तरीके से जैसा मैंने सोचा था उस तरीके से बिल्कुल बढ़ रहे हैं और इसमें ढेरों ब्रांचेज निकल गई हैं और पौधा भी फ्लावरिंग पर आ चुका है, यानी कि जैसा सोचा था वैसा सब कुछ सही चल रहा है। और साथ ही में देखिए जो मेरे पुराने पौधे थे, आज मैं बताऊंगी कि देखिए मेरे जो पुराने टमाटर के पौधे थे उनमें भर भर करके टमाटर आ रहे हैं। तो आप ऐसा बिल्कुल मत सोचिए कि अगर हम मतलब कि हमारे पास ग्रो बैग नहीं है तो हम कैसे लगाएंगे, कैसे क्या करेंगे। आपकी सिर्फ मेहनत पर डिपेंड करता है सब कुछ। अगर आपकी मेहनत और लगन बिल्कुल सही है तो आपको कोई नहीं रोक सकता है। और मैं देखिए मैंने इसलिए खासकर आज वीडियो बनाया है कि देखिए कि मैं किस तरीके से मैंने जितने भी टमाटर के पौधे हैं जिनमें खूब सारे टमाटर आ रहे हैं तो मैंने वो सारे सीमेंट के पैकेट्स में वो पौधे लगा रखे हैं, ना कि ग्रो बैग में। और विशेष देखिए आप देख सकते हैं कि बहुत लोग कहते हैं कि ऐसा होना चाहिए वैसा होना चाहिए, ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए। जितने पौधे हैं पौधे भी बहुत अच्छी कंडीशन में है, टमाटर की साइज़ भी बहुत अच्छी है और खूब सारे टमाटर आ रहे हैं। जबकि इनमें से बहुत सारे टमाटर तो मेरी छत खुली हुई है तो जानवर तोड़ करके ले जाते हैं, लेकिन कोई बात नहीं है, जो उनका हिस्सा है वो तो खैर ले ही जाएंगे, वो भी तो प्रकृति पर ही निर्भर है। और ये देखिए मैंने आपको बताया था जिनसे मैंने टेरेस गार्डनिंग सीखी है, ये मेरे पापा हैं, ये अभी गांव से आए हुए हैं, जो मैंने पहले भी वीडियोस में बताया कि वो गवर्नमेंट जॉब में थे और अब रिटायर होकर के वो घर पर रहते हैं। तो मेरे जो ब्लड में आया है टेरेस गार्डनिंग का वो इन्हीं के कारण आया और इन्हीं के कारण मैंने टेरेस गार्डनिंग सीखी है और मैं इतनी अच्छी कर लेती हूँ। क्योंकि पापा को देखा है सर्विस में थे, अब बहुत अच्छी खेती करते हैं और इनको मतलब देख करके इतनी ज़्यादा खुशी होती है कि मैं आपको बता नहीं सकती। उनको ऐसा लगता है कि कितनी मेहनत करके तुमने कितना अच्छा सब कुछ कर रखा है। तो वही आज देखने के लिए स्पेशल बोले कि दिखाओ क्या क्या लगा रखा है तुमने। तो मैं इसी कारण से छत पर आई थी और इनको भी दिखाया है और ये देख करके बहुत खुश हुए हैं। तो आज जो टमाटर के पौधे हैं वो थोड़े से डाउन भी हो गए थे, तो उनको भी अच्छी तरीके से बांध करके केयर करेंगे। और देखिए जो गोभी के पौधे लगाए थे वो भी अच्छी तरीके से ही बढ़ रहे हैं। तो मैंने गोभी के जो पौधे हैं वो भी मैंने पैकेट्स में ही लगाए हैं, यानी कि ग्रो बैग में नहीं लगाए हैं। ग्रो बैग में तो मैंने कुछ कुछ सब्जियां लगा रखी हैं। तो देख पुराना धनिया पहले वाला पुराना हो चुका है, मैंने नया धनिया लगा दिया है, वो भी ग्रो हो गया है। तो आप देखिए इस तरीके से आपको दिख रहा होगा थोड़ा थोड़ा।
तो ये धनिया भी मैंने ग्रो कर दिया है, साथ में पालक है तो मैंने पालक भी लगाया है। तो जैसे आपको इसी तरीके से लगाना है, जैसे पहले वाला पालक आपका आ रहा है, उससे पहले ही आप बीज लगा दे दूसरे ग्रो बैग में या किसी भी चीज़ में, कंटेनर में तो आपका, आपको कंटिन्यू मिलता रहेगा। तो देखिए, एक पौधों में आपने देखा होगा कि टमाटर से पौधे भरे हुए हैं, कुछ पौधे हैं जो अभी फ्लावरिंग पर आ चुके हैं और कुछ दो चार पौधे हैं जो अभी बिल्कुल छोटे हैं। तो आप इसी क्रम वाइज तरीके से लगाते रहेंगे। और देखिए मेरे, मैंने जो बहुत सारी मूली तो हार्वेस्ट कर ली है, अब कुछ कुछ ग्रो बैग भी मेरे खाली हो चुके हैं। तो इसी तरीके से मैं क्रम वाइज तरीके से लगाती रहती हूँ। और गोभी जो लगाई थी वो देखिए इस तरीके से मैंने सारी जो गोभी के पौधे थे, अब मेरे पास साथ कन्फ्यूज़न क्या हुआ है कि मैंने पत्ता गोभी और फूल गोभी दोनों लगाई थी, ठीक है। अब मैं खुद लगा करके भूल चुकी हूँ कि पत्ता और दोनों में सेम, दोनों सेम होती है जब छोटे रहते हैं और बीज भी दोनों के सेम होते हैं। तो अब लगा तो दिया है, अब मैं इसमें डाउट है कि सारी पत्ता गोभी लगी है या फूल गोभी लगी है, जो भी लगी है कोई बात नहीं है, कुछ तो मिलेगा। तो इसी तरीके से देखिए गोभी के जो पौधे लगाए थे वो बिल्कुल सही तरीके से मैंने आठ से दस पौधे लगाए हैं। अगर सब कुछ सही रहा तो मैं harvesting आपको ज़रूर दिखाऊँगी, जैसे कि मैं और वीडियोज़ में दिखाती रहती हूँ। तो इसी तरीके से मैं तो अपना टाइम पास करती रहती हूँ। मुझे लगता है कि कुछ ना कुछ लगाते रहना चाहिए। और ये देखिए इसमें से एक बार मैंने भाजी हार्वेस्ट कर ली थी और दोबारा अभी इसमें से फिर भाजी मैं थोड़े समय बाद मैंने इसमें डाल दी है। कल मैंने इसमें लिक्विड फर्टिलाइज़र डाला था, तो मैं बीच बीच में लिक्विड फर्टिलाइज़र भी डालती रहती हूँ। और कुछ कुछ ग्रो बैग खाली होते गए हैं उसमें लगाए लगाती जा रही हूँ। और देखिए मूली है जो मूली करीब करीब करीबन फिफ्टी परसेंट मूली ख़त्म हो चुकी है और फिफ्टी परसेंट मूली बच रही है। और जितने भी पौधे हैं मेरे पौधों ने किसी ने भी निराश नहीं किया है, बाकी बंदरों ने बहुत निराश किया है। और देखिए आप भी एक झलकी देखिए, ये स्कूल के बच्चों की रैली है। इनको देख करके मन इतना उत्साहित होता है और ख़ुद का बचपन याद आता है जब हम छोटे थे। अब तो उम्र के इस पड़ाव पर पहुँच चुके हैं कि बच्चे इतने बड़े हो चुके हैं और लेकिन इनको देख करके खुद का बचपन बहुत याद आता है और मन हर्षोल्लास से भर जाता है। बचपन तो खैर हर किसी का बहुत ही अच्छा होता है। तो चलिए इसी तरीके से वापस अपनी गार्डनिंग की तरफ लौटते हैं। और देखिए मिर्ची का जो पौधा था ये भी बहुत अच्छी तरीके से फ्लावरिंग पर है, फ्रूटिंग पर है, सॉरी फ्रूटिंग पर है। इसमें ढेर सारी मिर्ची आ रही है। मैं रोज़ आती हूँ और कुछ मिर्चियाँ तोड़ करके ले जाती हूँ, क्योंकि मैं जब रोज़ तोड़ करके लेके जाती हूँ तो सारी लाल मिर्ची मैं तोड़ करके ले जाती हूँ। उसके बाद जब देखती हूँ दूसरे दिन आती हूँ फिर इसमें कुछ मिर्चियाँ लाल मुझे दिखाई देती है, तो मैं इसी तरीके से तोड़ लेती हूँ, क्योंकि इतनी ज़्यादा तीखी है कि सारी मिर्ची एक बार तोड़ करके रख पाना बहुत ही मुश्किल है। तो मिर्ची एक बार में इसमें कम से कम तीस से चालीस मिर्चें आती हैं तो आप तीस से चालीस मिर्चों का क्या करेंगे? और तीखी इतनी है कि एक मिर्ची खाना मुश्किल है। और देखिए, एक पौधा जो मेरा थोड़ा सा मिर्ची का ख़राब हो गया था, उसको मैंने साइड में रखा है, वो भी सुधार पर आ चुका है, उसमें भी फ्लावरिंग और फ्रूटिंग दोनों होती है। तो मेरे पास अभी दो मिर्ची के पौधे हैं और मैंने गर्मी की तैयारी कर ली है तो मैंने बीज मिर्ची के डाले थे, पौध तैयार मेरी हो चुकी है। जिस दिन मैं पौध लगाऊँगी, उस दिन मैं आप वीडियो ज़रूर शेयर करूँगी आपके साथ। और देखिए, टमाटर के पौधे हैं। मैंने कहा ना आपको टेरेस गार्डनिंग अगर करते हैं या आप गार्डनिंग करते हैं तो हंड्रेड परसेंट रिज़ल्ट आपको कभी नहीं मिलता है। आपको फिफ्टी या सिक्सटी परसेंट रिज़ल्ट भी अगर मिल जाता है तो उससे ही आपको ढेरों सब्ज़ियाँ मिल जाएँगी। तो आप ऐसा मत सोचिए कि हमारे पौधे ख़राब हो जाते हैं। और देखिए, कुछ पौधों पर मैं आज मिट्टी भी चढ़ाऊँगी और ये इनका अभी तक पतंगों का जुनून ख़त्म नहीं हुआ है। इनको पतंग उड़ाने का बहुत ज़्यादा शौक है, ये भतीजा है मेरा छोटा। तो बस ये तो देखते हैं कि जूली बुआ गार्डनिंग कर रही हैं तो मैं भी तब तक पतंग उड़ा लेता हूँ। और देखिए इस तरीके से मैंने झंडा लगा दिया है, आपने देख लिया होगा। और उसके बाद ये जो बैंगन के पौधे हैं ये पुराने हो चुके हैं तो अब मैं क्या करूँगी कि बैंगन के बीज भी मैंने डाल दिए हैं। तो मैंने इसीलिए मैंने कहा अभी उसमें टाइम है, अगर इतने दिन पहले अभी बीज डाले हैं, कम से कम तीस से पैंतीस दिन टाइम लगेगा पौध लगाने में, तब तक अगर इस मिट्टी को हम खाली कर देते हैं तो मिट्टी पूरी तरीके से सूख जाएगी तो इसलिए अभी इनको छोड़ दिया है। और इसी तरीके से आज का मैं वीडियो ख़त्म करती हूँ। तो मेरा वीडियो अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें।